तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, डीएलएड प्रथम और तृतीय सेमेस्टर के लिए ये वीडियो है और आप लोगों का जो इंतज़ार है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लंबा होते हुए, लेकिन फाइनली जो है आपका एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर हो चुका है और प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर का एग्ज़ाम डेट आप नोट कर लेंगे। प्रथम सेमेस्टर का एग्ज़ाम जो है वो होगा आठ से लेकर के दस अगस्त और तृतीय सेमेस्टर BTC या Deled तृतीय सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम है वो है बारह से लेकर चौदह अगस्त तक। उसके बाद आप पंद्रह अगस्त को अपनी आज़ादी मनाएंगे बढ़िया से एकदम। फिलहाल आपका एग्ज़ाम डेट आ गया है, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूं आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए। और बहुत कम समय बचा है, मुश्किल से कह सकते हैं सत्रह से अट्ठारह दिन आपका बचा हुआ एग्ज़ाम के लिए फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए, और सेकेंड सेमेस्टर वालों के लिए चार दिन और बढ़ा दीजिए, लगभग कह सकते हैं बीस दिन। तो आपकी अपनी तैयारी जो है उसको एकदम अच्छे से पकड़ मजबूत बनाइए और अपनी तैयारी को फुल स्पीड में अच्छे से तैयार, अपनी प्रिपरेशन को फुल स्पीड में बढ़ाइए और जिससे कि कोई कमी ना रहने पाए, क्योंकि डीएलएड में बैक बहुत तेज़ लगता है। तो फिर से बताना चाहूँगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम डेट जो है वो आ गया है प्रथम सेमेस्टर का, वो है आठ से दस अगस्त। तृतीय सेमेस्टर का एग्ज़ाम है बारह से लेके चौदह अगस्त। तो ये रहा। इसके साथ साथ केंद्र भी बता दिया गया है कि कहाँ पर कौन सा केंद्र रहेगा, तो आप देख सकते हैं आगरा में टोटल यहाँ पे दिया है परीक्षार्थियों की जनपदवार संख्यात्मक सूची दी गई दी गई है और केंद्र भी वहाँ इसमें दे दिया गया है, लेकिन केंद्र का अभी लिस्ट नहीं आया है। तो आप देख सकते हैं कितने स्टूडेंट्स कहाँ पर हैं। प्रयागराज की बात करें तो उसमें टोटल नौ हज़ार आठ सौ नवासी हैं। प्रतापगढ़ की बात करें तो आठ हज़ार तीन सौ इकतालीस हैं। ऐसे करके पूरा लिस्ट दिया हुआ है। अगर लखनऊ की बात करें, लखनऊ की बात करें तो यहाँ पर अड़सठ सौ विद्यार्थी हैं, इतने लोग एग्ज़ाम देने देंगे। सबसे ज़्यादा कह सकते हैं मेरठ में आपका सोलह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस विद्यार्थी हैं। तो ये रहा आपका टोटल स्टूडेंट्स कहाँ पे कितने हैं। बाकी एग्ज़ाम डेट आपका आ ही गया है और फटाफट आप लोग अपनी तैयारी को एकदम पूरे फाइनल स्टेज में पहुंचाइए जिससे कोई कमी ना रहने पाए। मैं जल्द ही एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि पेपर कैसे आपको देना है, कैसे आपको एग्ज़ाम में अटेम्प्ट करने हैं। समय इसमें बहुत कम रहते हैं, प्रीवियस रिकॉर्ड आप उठा के देख लीजिए, बैक इसमें बहुत तेज़ लगता है, तो बैक लग जाएगा तो बहुत प्रॉब्लम होगी बैक क्लियर करने में। और मोस्टली बैक जो है मैथ्स, साइंस, इंग्लिश, इन सब सब्जेक्ट्स में लगते हैं। फिलहाल आप अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से करिए। अब आपके सामने आठ से दस अगस्त और बारह से चौदह अगस्त दिखना चाहिए, ठीक। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take care, thank you.